Welcome to empty engineer YouTube channel. आज हम सीखेंगे हम डेटा का फॉर्मेट कैसे करते हैं। कई बार हम देखते हैं कि हम जब क्लाइंट से डेटा आता है या हम डाउनलोड करते हैं कहीं से डेटा, तो कई बार हम टाइप भी करते हैं, जैसे मैंने वन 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 मल्टीपल टाइम लिखा, बट यहाँ पे दिख ही नहीं रहा है डेटा। इसको हम फॉर्मेट कैसे करेंगे ये हम जानते हैं। आज हम कंट्रोल ए कर लेंगे, पूरी डेटा शीट सिलेक्ट हो गई। ऊपर है, हम यहाँ डबल क्लिक करेंगे, देखिए पूरा डेटा हम देख सकते हैं। बट हम ऐसे बार बार करेंगे तो हमें कीबोर्ड का यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि जो डब्ल्यू एफ एम होते हैं वो जानते हैं कि कितनी बड़ी बड़ी फाइल्स आती हैं। देखिए तो हम यहाँ पे और भी ट्रिक देखते हैं। अगर मान लीजिए मैंने कंट्रोल ए करके इसे कर लिया, ठीक है, अब यहाँ मुझे इसे सेंटर में करना है तो मैं यहाँ वाले टूल का यूज़ करूँगा सिंपल, जिससे क्या है ये डेटा सेंटर में अलाइन हो गया। मुझे टेबल्स चाहिए, मैं यहाँ से डायरेक्ट जाके टेबल कर दूंगा, बट मैं, मुझे यहाँ से नहीं चाहिए ना इसे, मैं बार बार माउस टच नहीं कर सकता अपने काम के बीच में। सो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक सिंपल से ट्रिक का यूज़ करेंगे। हम कंट्रोल ए कर लेंगे शीट को, यहाँ पे कंट्रोल ऑल्ट ओ सी ए, ये हमारा डेटा रेक्टिफाई हो गया, ठीक है। ऑल्ट एच पी ए, ये पूरी हमारे इस पर बॉर्डर आ गई। अब हमें इसे सेंटर में अलाइन करना है, तो हम ऑल्ट एच ए सी, ये हमारा डेटा ओ, नहीं हुआ, ऑल्ट एच ए सी, ये हमारा डेटा सेंटर में अलाइन हो गया। बहुत ही सिंपल ट्रिक थी गाइस। आप ऐसे ही मुझे फॉलो कर, सब्सक्राइब कर ले और फॉलो कर लें। नेक्स्ट टाइम और भी आपके लिए वीडियोस आएंगी और डेली बेसिस पे अब excel की वीडियोस आया करेंगी। Subscribe to empty engineer channel. Thank you.